हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो माई चैनल आज हम बनाएंगे डिजाइनर ब्लाउंज यह मैंने मीज्टो से ओर्डर किया है यह देखी एक डिजाइनर फैब्रिक है इस पर नेक स्लीव और फ्रंट पार्ट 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 सब पर इंब्रॉडी हुई है और इसको मैं अप ओर लाइनिंग को लिया है यह ब्लाउंच का बेक पार्ट इसे मैं टू फोल्ड करूंगी देखिए उल्टी सफे इसे फोल्ड करने के बाद मैं इस के जो भी जान है उसे एक दूसरे के साथ मैच करके पिनप करूंगी और बीच सेंटर से मैं इसका निसान मैच करने के अगर ऐसा रेडिमेट ब्लाउज हो तो सबसे पहले हमें ब्लाउज परी कटिंग करने पर दिया लाइनिंग पर नहीं और इसे मैच करने के बाद अब हम इसका नेक का निसान लगाएंगे नेक तो है यह पूरा रेडिमेट है मैं इसलिए मैंने इसे 16 इंची पर लिया है और निक मेरा 10 इंची पूरी डीपनेस है और वीर्थ इसकी 3 इंची है इस ब्लाउज के निक में मैं इसमें 3 इंची का वीर्थ रखूंगी और इसे खोलूंगी तो यह 6 इंची की चोडाई हो जाएगी लगभग और इससे ब्लाउज की खुशूरती तो कि कपड़ा मेरे पास जादे है इस लाउस का मेजरमेंट मैंने बश साइज में रखा है फोटी इंची और फोटी कर टेन और टेन में टू इंची हमें एक्षा जोड़ेंगे और इसी तरह से नीचे भी मैंने बश्ट कमर साइड में सीधे-सी दे टू-इंची एक्षा तो इसी साइड भी इस निसान को पूरी तरह से टार्क कर ले रही हूं जिससे की स्टेशिंग करते समय प्रावलम नहीं होगी और अब मैं इसे लाइनिंग पर कट करूंगी ठीक इसी तरह से मैं में फैबरिक फ्रंट पार्ट और श्लीप की भी कटिंग इसी तरह से ठीक मैंने इसी तरह से फ्रंट पार्ट में भी ब्लाउंज बनाने के लिए कट किया यह देखिए यह बिल्ट बलाउंज है फोर टप का और इसे मैं इस तरह से मेजर करके दोनों साइड में कट कर ली हूँ और इसे भी मैंने आस इस तरह से कि मैं ठीक इसी तरह से बीयुक्ति करूंगिश्ब में बने सर्फ हाफ एंची कि मार्जिंग रखकर के एक्षा फेशक देया है और यह ठीक उसी प्रकार से 10 इंची का मैने इसमें लेंगट रखाया उसी और इसको भी मैंने मेजर कर लिया और एक टिनंची रखा है क्टिंग करते समय से कट कर लूगी मैं में मैं थे दोनों सलेब को मैं एक ब्रावर रखन तरके कट कर रहूंगी और ये देखे इस तरह से मैंने हाफ इंची की मार्जिंग इसमें भी रख्फी हैज इस耗ों कोहनी जिसको बोलते करते हैं और इसी तरह से मैंसे कट करूंगी एक बरावर मैच करते हुए डिजाइन को और इससे भी मैंने इस तरह से कट कर लिया और अब मैंसे मेजर मेंट लगाऊंगी स्लीप की अपोर्डिंग कपड़ी की विर्थ तो आपको पता ही है यह लगभक अपना लिया जाता है आ ओर अब मैने इसे देख़िये वान इंची रखते हुए एक्स्टा개illo उसे मेजब कर लिया है और फिर मैंने इसे त्री इंची के इसी ओपर एक्स्रा चु मैंने लिया था उसे मेजर कर लिया है और फिर मैंने इसे 3 इंची के ओपर रख करके मैंने इसे cut किया है शेव दे दिया है और यह देखिए आराम से यह मेरा आगया और अब मैं इसे cut कर लूँगी eight इंची पर मैंने रखा है अर्मोरी की चोड़ाई का ध्यान रखते हुए हम चाहें तो घर पर भी ऐसी खुबसूरत ब्लाउंजों को कट करके सिल सकते हैं और इसे सिलने के लिए एक जाते कोई मेहनत ने करने पड़ती सिर्फ सेम ब्लाउंज की तरह स्टिचिंग इसमें भी लगानी है कटिंग भी विसी तरह करनी है थोड़ी को अध्यान रखते हैं उसके साथ इस प्रिंट और यहां फिल वार को मेंच करना पड़ता है तो वस इसका थ्यान दखिए थोड़ा हैं और करें तो आसानी से यह कट जाता है देखिए मैंने इसे निक पी कट कर लिया है मैंने निक सेवे निजी पर रखा है और मैं इसे कट करके लाइनिंग के उपर भी रखके मैंने फ्रांट और स्लीप दोनों को कट कर लिया अगर आपको क्वेरी हो किसी टॉपिक पर वीडियो देखे जाते हो तो प करें हम उसका अंसर देंगे और इस तरह से अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करेंगा मिलते हैं नेक्स पार्ट में सेकेंड पार्ट में इसके स्टिचिंग के वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग